So hello everyone, welcome to special study. दोस्तों, आज के स्पेशल वीडियो में हम देखेंगे Important Port से बनने वाले सारे इम्पोर्टेंट सवालों को। ये World Geography का काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक माना जाता है और इस टॉपिक से हर एक एग्ज़ाम में एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलता है। तो इस वीडियो में भी हम सभी उन क्वेश्चंस को कवर करेंगे जो कि अभी तक एग्ज़ाम में पूछे जा चुके हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। क्वेश्चन नंबर वन रहेगा हमारा, मस्सावा बंदरगाह किस देश में अवस्थित है? बताना है मस्सावा जो Port है वो किस देश में स्थित है? तो ये इरिट्रिया देश में स्थित है, इरिट्रिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन दक्षिण अफ्रीका का बंदरगाह शहर नहीं है? तो दक्षिण अफ्रीका का बंदरगाह शहर कौन सा नहीं है जहाँ पर बंदरगाह नहीं है? तो प्रिटोरिया याद रखिएगा, जहाँ पर एक भी Port नहीं है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, अफ्रीका के रोम सागरीय तट पर कौन सा बंदरगाह है? तो अफ्रीका के रोम सागरीय तट पर जो Port बना हुआ है वो Port है सिकंदरिया। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर होगा, सिकंदरिया। ठीक है, अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो, पसंद आ रहा हो तो एक लाइक जरूर करना, इससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने के लिए। ठीक है, तो बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर फोर है, स्वेज नहर के दोनों सिरों पर स्थित पत्तन युग्म है। तो स्वेज नहर के दोनों सिरों पर स्थित जो पत्तन युग्म होंगे वो होंगे स्वेज एवं Port सईद, स्वेज एवं Port Said. Question number five, कौन सा बंदरगाह यूरोपोर्ट के नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये भी। तो ऐसा कौन सा Port है जिसे यूरोपोर्ट के नाम से जाना जाता है? तो रा-, राटरडम इसका सही आंसर होगा। राटरडम Port को हम यूरोपोर्ट के नाम से जानते हैं। बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, विश्व का सबसे व्यस्ततम बंदरगाह माना जाता है। तो विश्व का सबसे बिजी जो Port है वो है राटरडम। इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है, राटरडम यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला सवाल है, स्वेज नहर के उत्तरी प्रवेश द्वारा स्थित बंदरगाह है। तो उत्तरी प्रवेश द्वार पर जो स्थित बंदरगाह है वो हो जाएगा Port सईद। कौन सा? Port सईद यहाँ पर सही आंसर रहेगा। Next question, question number eight, Maselo क्या है?
तो दोस्तों याद रखिएगा जो मासेलो है ये ब्राज़ील का एक Port है, ठीक है, और काफ़ी इम्पोर्टेंट ये Port है मासेलो। बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक पत्तन गुजरात में पोत के तोड़ने एवं मरम्मत हेतु प्रसिद्ध है? तो कौन सा पत्तन प्रसिद्ध है दोस्तों? तो याद रखिएगा पाटन। वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है ये भी, पाटन इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा दक्षिण अफ्रीका का बंदरगाह नहीं है? तो कौन सा दक्षिण अफ्रीका का बंदरगाह नहीं है? तो जोहान्सबर्ग यहाँ पर सही आंसर होगा, जोहान्सबर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे विश्व का कड़वा सॉरी कहवा पतन कहते हैं? ठीक है, कहवा पतन किसे कहा जाता है ये आपसे पूछा है। तो ये कहा जाता है सेंटोस को। किसे कहा जाता है दोस्तों? सेंटोस सही आंसर होगा यहाँ पर। बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे पांच सागरों का पत्तन कहा जाता है? पूछा गया क्वेश्चन है ये। तो पांच सागरों का पत्तन कहा जाता है मास्को को, याद रखिएगा इसे। अगला सवाल, यूरोप का सर्वाधिक महत्वपूर्ण बंदरगाह रॉटरडम किस देश में स्थित है? तो सर्वाधिक जो महत्वपूर्ण या Important port की हम बात करें रॉटरडम की, तो ये स्थित है दोस्तों नीदरलैंड में। कहाँ पर ये? नीदरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जापान का सबसे व्यस्त समुद्री पतन है? तो जापान का जो सबसे व्यस्त समुद्री पतन माना जाता है वो माना जाता है याकोहामा। याकोहामा जो कि जापान का सबसे बिजी समुद्री पतन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो आपको गलत मिलान बताना है, चार ऑप्शन पढ़िए और बताइए। तो यहाँ पर जो गलत मिलान हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, जो इगारका है Port वो चीन में स्थित नहीं है, ठीक है, तो गलत युग्म होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है, ग्वा ग्वादर पतन किस देश में स्थित है? तो ग्वादर जो पतन है ये स्थित है पाकिस्तान में। कहाँ पर? पाकिस्तान में। तो दोस्तों जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि अभी तक एग्जाम में पूछे गए हैं तो उनको मैंने कवर करवा चुका हूँ। अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो एक लाइक ज़रूर करना, इससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। नीचे दिए गए लाल बटन पर क्लिक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ज़रूरी है, ठीक है। और बता दूं कि मैंने Indian geography, polity, economics, science, biology सभी को मैंने टॉपिक वाइज objective के रूप में कवर किया है, ठीक है। अगर उन वीडियोस को आप देखना चाहते हो तो प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देखिएगा, आपको काफ़ी फ़ायदा होगा उनको देखने से, ठीक है। और एमसीक्यू जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपका नंबर एग्जाम में बढ़ेगा, ठीक है। तो यही उम्मीद करूंगा कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करोगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट।